नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel and Facebook page पर। आज हम लोग इस YouTube channel and Facebook page के माध्यम से clopitab 150 mg tablet के बारे में जानेंगे। इसका उपयोग, कीमत, खुराक, साइड इफेक्ट, टोटल जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे clopitab 150 mg tablet में भी आता है और 100 यहाँ पे 75 ओनली 75 mg tablet में भी आता है। ये 15 tablet का एक पत्ते में आता है और इसका प्राइस यहाँ पे देख सकते हैं वन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ कीमत यहाँ पे देखने को मिलता है और नाइन्टी सेवन रुपीज़ कीमत देखने को मिलता है सेवेंटी फाइव एम जी में। और इसका उत्पादन की बात करें तो लुपिन लिमिटेड इसका उत्पादन करता है। सामग्री साल्ट इसमें कंपोजिशन में रहता है clopidogrel, उसमें 150 mg clopidogrel इसमें कंपोजिशन में रहता है। विक्रेता अपोलो फार्मेसी लिमिटेड इसका विक्रेता है। प्राइस यहाँ पे देख लिए वन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ प्राइस देखने को मिलता है। clopitab tablet के बारे में जानेंगे तो clopitab tablet एक एंटी एंटी प्लेटलेट या ब्लड थिनर है जो कि ब्लड को पतला करता है, जो आपकी रक्त वाहिकाओं में हानिकारक रक्त के थक्कों को बनने से रोकने के में मदद करता है, यानी ब्लड को जमने से नहीं देता है। इससे आपके हार्ट अटैक और स्ट्रोक आने की संभावना को कम करने में मदद मिलती है और यह हृदय की सुरक्षा के लिए बहुत अधिक उपयोग किए जाने वाली दवा है। यानी ये हार्ट अटैक या हृदय की समस्या जिनको होता है उसमें यह clopitab का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं, ये दवा देखेंगे तो ये दिल का आकार का दवा होता है। यहाँ पे इसका दिल का आकार का, ये कोई भी tablet इसका देखेंगे ऊपर से देखने में दिल का आकार बहुत ही खूबसूरत दिल का आकार का ये tablet होता है। इसका कंपोजिशन देख लिए, लुपिन इसका उत्पादन करता है। दिल के दौरा में इसका उपयोग किया जाता है जिसको हार्ट अटैक बोलते हैं। हार्ट अटैक या दिल का दौरा क्या होता है यहाँ पे जान सकते हैं। दिल का दौरा जिसको हृदय घात बोलते हैं, तब पड़ता है जब हृदय तक जाने वाली ऑक्सीजन युक्त तो खून का प्रवाह रुक जाता है या अवरुद्ध हो जाता है। यह वसा, कोलेस्ट्रॉल और अन्य पदार्थों के कारण होता है। यानी कभी-कभी वसा के कारण या फिर कोलेस्ट्रॉल के कारण जो ब्लड की सर्कुलेशन को जो रास्ता होता है वो रास्ते ब्लॉकेज होने लगते हैं, वो रास्ते जमने लगते हैं, जिसके कारण यहाँ पे हार्ट अटैक की समस्या होती है। जो हृदय तक खून को पहुँचाने वाली धमनियाँ होती है, कोरोनरी धमनियाँ में प्लेक एक चिपचिपा जमाव बनकर उन्हें अवरुद्ध करते हैं और बाधित रक्त प्रवाह के कारण हृदय के ऑक्सीजन नहीं मिलता है। और यदि हृदय को ऑक्सीजन जल्दी ना मिले तो हृदय की मांसपेशियाँ नष्ट हो जाती है, यानी हृदय के सेल टूटने लगते हैं और वहाँ पे हार्ट अटैक आ सकते हैं। अगर सोचे एक मिनट तक अगर हृदय में ब्लड न पहुँचे तो वहाँ पे आदमी की मृत्यु तक हो सकती है। यहाँ पे क्या होता है कि जो धमनियाँ होती हैं वो, वो चिपचिपे द्रव की तरह यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल या वसा की तरह नस में बैठ जाते हैं। नस के दोनों तरफ, चारों तरफ नस गोल होती हैं तो वहाँ पे चारों तरफ बैठ जाते हैं ताकि और ब्लड का जो फ्लो होते रहता है वो कम कर देती है और धीरे धीरे जिसको बंद कर देते हैं। इसके कारण क्या होता है कि जो हार्ट अटैक की समस्या इसी के कारण होता है। स्ट्रोक में इसका उपयोग करते हैं। स्ट्रोक क्या होता है यहाँ पे जान सकते हैं। स्ट्रोक जिसे कभी-कभी मस्तिष्क का दौरा बोलते हैं, यानी जो ब्रेन हेमरेज जिसको बोलते हैं, तब होता है जब मस्तिष्क के हिस्से में रक्त की आपूर्ति ब्लॉक हो जाता है। यानी जो मस्तिष्क के मस्तिष्क के जो हिस्से होते हैं उसमें रक्त जो ब्लड का प्रवाह रुक जाता है या फिर ब्लॉक हो जाता है, उसको बोलते हैं मस्तिष्क स्ट्रोक। जब मस्तिष्क में रक्त वाहिका फट जाती है, यानी नसें जब फट जाती है मस्तिष्क में, इससे मस्तिष्क के ऊतकों में ऑक्सीजन और पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और फिर कुछ मिनटों के भीतर मस्तिष्क की कोशिकाएँ मरना शुरू हो जाती है। यानी जो दिमाग को, जो दिमाग होते हैं सर के ऊपर जो दिमाग होते हैं उसमें ऑक्सीजन, ब्लड के साथ ऑक्सीजन अगर ना जाए एक मिनट तक तो आदमी मर सकता है, वहाँ पे उसके नसें फट सकती है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है। इन दोनों मामलों में मस्तिष्क के कुछ हिस्से क्षतिग्रस्त हो जाते हैं और फिर आदमी मर जाते हैं। स्ट्रोक से अस्थायी मस्तिष्क क्षति, दीर्घकालिक विकलांगता या फिर यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकते हैं। यानी इसमें थोड़ा सा स्ट्रोक आएगा तो वहाँ पे मस्तिष्क की क्षति होगी और लंबे समय तक विकलांगता की समस्या हो सकती है और पैरालाइज जैसी समस्या हो सकती है, जिसको यहाँ पे बोलते हैं कि पैरालाइज मार दिया या फिर एक साइड एक अंग काम नहीं किया या फिर एक पैर एक हाथ नहीं काम किया या फिर एक तरह से फेशियल हो गया। ये सारे मस्तिष्क का मस्तिष्क में ऑक्सीजन प्रॉपर न पहुंचने के कारण हुआ होता है, वहाँ पे नसें वगैरह फटने या फिर रोकने के कारण हो जाता है। और बात करें उपयोग की तो खून के थक्का जमने से संबंधित विकार यानी ब्लड क्लॉटिंग में इसका उपयोग किया जाता है। ब्लड क्लॉटिंग क्या होता है यहाँ पे जान सकते हैं। ब्लड क्लॉटिंग खून का एक थक्का होता है जिसमें खून अपने तरल रूप की जगह तेल सॉरी तरल रूप की जगह जेल की तरह यानी जेली की या अर्ध ठोस स्थिति में बदल जाता है। यानी जो ब्लड का क्लॉटिंग होता है, जो खून का एक थक्का होता है जिसमें खून अपने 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 जो चिपचिपा टाइप पे होते हैं वो नसों में बैठ जाते हैं, जिसके कारण ब्लड थक्का बनने लगता है और ब्लड इधर से उधर न पास होने लगता है। वैसे तो खून थक्का जमना एक आवश्यक प्रक्रिया है जो आपको चोट लगने चोट लगने, कटने या घायल होने पर बहुत अधिक खून बहने से रोक सकती है। ब्लड क्लॉटिंग या खून का थक्का जमने से संबंधित विकार एक ऐसी परिस्थिति है जिसमें शरीर के अंदर मौजूद नसों या रक्त वाहिकाओं के अंदर ही खून का थक्का जमने लगता है। इस तरह का खून का थक्का हमेशा ही अपने आप या प्राकृतिक रूप से घुलकर वापस खून में परिवर्तित नहीं होता है। इस तरह की स्थिति बेहद खतरनाक और कई बार जानलेवा भी हो सकती है। यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ सकते हैं ब्लड क्लॉटिंग की वजह से। यहाँ पे सेम हार्ट अटैक की समस्या की तरह ही होता है ब्लड क्लॉटिंग, यानी यहाँ पे देख सकते हैं कि जो नसें होती हैं उनको चिपचिपा द्रव की तरह से रोककर और हार्ट अटैक की समस्या की तरह ही होता है। पेरिफेरल वेस्कुलर रोग में इसका उपयोग करते हैं। पेरिफेरल वेस्कुलर रोग क्या होता है ये आप जान सकते हैं youtube वगैरह से, वहाँ पे आपको बता देगा कि पेरिफेरल, यहाँ पे मेनली नस के कारण ही ये दवा दिया जाता है। पेरिफेरल वेस्कुलर कोई ज़्यादा यहाँ पे नहीं दे सक, देख सकते हैं। और बात करें इसका साइड इफ़ेक्ट की, तो साइड इफ़ेक्ट में मध्यम साइड इफ़ेक्ट पड़ सकता है, जैसे कि रक्त स्राव यानी रक्त का प्रवाह ज़्यादा होना, कब्ज का होना, पेरिफेरल एडिमा होना यानी पैरों वगैरह में सूजन होना, या फिर पेट में सूजन होना, या फिर पेट का गड़बड़ होना। यहाँ पे पेरिफेरल वेस्कुलर रोग, यहाँ पे पेरिफेरल एडिमा की तरह यहाँ सूजन वगैरह होता है। यहाँ पे देखेंगे हल्का में हो सकता है साइड इफेक्ट में दस्त हो सकता है, पेट दर्द, अपच, चक्कर आना, सिर दर्द या लाल चकत्ते जैसे समस्या हो सकती है। अगर इस तरह से कोई भी समस्या है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। और साइड इफेक्ट की बात करें तो लाल चकत्ते, खुजली या जलन, वर्टिगो या सीने में जलन जैसी समस्या हो सकती है। चेतावनी की बात करें तो clopitab tablet का चेतावनी गर्भवती महिला में मध्यम पड़ती है, तो वो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस दवा का उपयोग करें। जो महिला बच्चों को दूध पिलाती है उसमें हल्का असर पड़ता है, पर उसमें दिया जाता है, वो अपने डॉक्टर के विवेक के अनुसार वहाँ पे ले सकती है। किडनी वाले मरीज जो किडनी का दवा खाते हैं उसमें भी हल्का असर पड़ता है, पर उसमें भी दिया जाता है, वो भी ले सकते हैं। जो लीवर वाले मरीज होते हैं उसमें मध्य सॉरी लीवर वाले मरीज में मध्यम असर पड़ता है, तो वो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार उपयोग करें। हार्ट वाले मरीज में तो दिया ही दिया जाता है, क्योंकि हार्ट अटैक वाला मरीज में ये बेहतर काम करता है, तो वहाँ पे इसको दिया जाता है, तो अपने डॉक्टर के अनुसार इस दवा का उपयोग कर सकते हैं टाइम टू टाइम। तो फ्रेंड्स ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। और एक आपको बता दें कि आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसके वीडियो के देखने के बाद आप अपने परिवार या फैमिली या किसी को भी कोई भी दवा आप सेवन कर रहे हैं, उस दवा को खा रहे हैं, tablet हो, सिरप हो, ड्रॉप हो, जो भी आप दवा का उपयोग अपने घरों में कर रहे हैं, उस दवा के बारे में आपको जानकारी चाहिए youtube के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से, तो आप हम हमें उस दवा का नाम कमेंट कर सकते हैं, उस पर आपको जल्द ही video मिल जाएगा। तो वहाँ पे आपको आपको भी हेल्प होगा और उसके साथ साथ वो दवा जितने भी लोग उपयोग करते हैं उनको भी हेल्प हो सकता है। तो वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हैं जो दवा आप उपयोग कर रहे हैं उस दवा का नाम। तो फ्रेंड्स, ये video यहीं पे समाप्त होता है। आपको ये video कैसा लगा नीचे कमेंट कीजिए। मिलते हैं फिर अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू.